दोस्तों, इस वीडियो में हम ककड़ी की फसल में जो फफूंद जनित रोग होता है मृदुरोमिल आसिता रोग, उसके नियंत्रण के बारे में और उसकी पहचान के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, इस रोग में ककड़ी की फसल की पत्ती की जो ऊपरी सतह होती है उस पर हल्के पीले रंग के धब्बे और जो निचली सतह रहती है उस पर बैंगनी रंग की फफूंद आपको दिखाई देगी। पीले धब्बे कम समय में लाल भूरे रंग में बदल जाएंगे और जो पत्तियां हैं वो सूख कर गिरने लगती हैं। तो आप इस प्रकार फसल की पत्तियों को देखकर रोग की पहचान कर सकते हैं। इसके बचाव के लिए आपको शुरुआत में ही रोग प्रतिरोधी किस्मों का चयन करना चाहिए। बीज को उपचारित करके ही आपको बुआई करना चाहिए। अनावश्यक सिंचाई बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए और जो रोग से ग्रसित भाग होते हैं उनको तेड़ तोड़कर मतलब खेत से दूर फेंक देना चाहिए या गड्ढा खोद के गाड़ देना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं इसके रासायनिक नियंत्रण की। तो दोस्तों, इसके लिए आपको जो 400 ग्राम क्लोरोथालोनिल 75% डब्ल्यू पी या फिर आप जो 400 ग्राम carbendazim 12% plus mancozeb 63% W P के फॉर्म में आता है उसको आप प्रति एकड़ 200 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। इस प्रकार इस रोग का नियंत्रण आप रासायनिक विधि से कर सकते हैं। अगर जैविक नियंत्रण की बात करें तो आप एक किलोग्राम स्यूडोमोनास फ्लोरोसेंस को प्रति एकड़ 200 लीटर पानी के हिसाब से मिलाकर प्रति एकड़ में छिड़काव कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार आप ककड़ी की फसल में मृदुरोमिल आसिता रोग का नियंत्रण कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों जानकारी आपको समझ में आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें नए हैं तो। यदि वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं रोचक जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।